एक बार की बात है, स्वामी विवेकानन्द अपने आश्रम में सो रहे थे, कि तभी एक व्यक्ति उनके पास आया जो की बहुत दुखी था और आते ही स्वामी विवेकानन्द के चरणों में गिर पड़ा और बोला महाराज मैं अपने जीवन में खूब मेहंत करता हूँ, हर क मेरे इस पालतू कुत्ते को थोड़ी देर तक घुमा कर लाए तब तक आपके समस्या का समाधान ढूडता हूँ, इतना कहने के बाद वह व्यक्ति कुत्ते को घुमाने के लिए चला गया, और फिर कुछ समय बीतने के बाद वह व्यक्ति वापस आया, तो स्वामी विवेका इस पर उस व्यक्ति ने कहा कि मैं तो सीधा अपने रास्ते पर चल रहा था जबकि यह कुट्टा इधर उधर रास्ते भर भागता रहा और कुछ भी देखता तो उधर ही दोड़ जाता था, जिसके कारण यह इतना ठक गया है। इस पर स्वामी विवेकानंद ने मुस्कुराते हुए कहा बस यही तुम्हारे प्रश्नों का जवाब है। स्वामी विवेकानंद के इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें जो करना है, जो कुछ भी बनना है, हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं, और दूसरों को देखकर वैसा ही हम करने लगते हैं, जिसके कारण हम अपने सफलता के लक्ष के पास होते हुए दूर भट जात से लना ही हुए प्याऑ करना हाँ